Hello friend, welcome to our channel knowledge of pharmacy. मैं उपेंद्र वर्मा हाजिर हूँ आपके सामने DSBM का एक topic journal ledger and trial balance. तो एक एक को हम क्लियर करते हैं। तो जर्नल की डेफिनेशन देखते हैं। Journal is a books, journal is a books original, original entry, original entry. Journal एक ऐसी डायरी या पत्रिका है, जर्नल में डायरी या पत्रिका होता है जिसमें जो है, या वही आप कह सकते हैं हिसाब किताब की ऐसी बुक्स है जिसमें हम ओरिजिनल एंटिटी, जो ओरिजिनल तत्व है या जो, जो ओरिजिनल फीडिंग है, in the all transaction, all transaction जो भी ट्रांजेक्शन हुआ है, लेन देन हुआ है, all recorded in chronological order. Chronological order, chronological means होता है कला, कलानुक या कला कर्म, यानी कलानुकर्मिक कर्म, ठीक, कला के कर्म में, ठीक, लिखते हैं। यूटिलिटी ऑफ इम्पोर्टेंट इसके क्या हैं? Create record, create record all transaction contain, मतलब हम ऑल ट्रांजेक्शन के रिकॉर्ड इसमें रखते हैं। और first books, first book is provide all information about every transaction. इसमें जो है एक, एक ऐसी फर्स्ट बुक्स होती है जिसमें ऑल ट्रांजेक्शन, जितने भी ट्रांजेक्शन होते हैं पूरे ट्रांजेक्शन को हम इंफॉर्मेशन, उसकी सूचना सहित प्रत्येक लेन देन का विवरण रखते हैं। टू हेल्प लोकेटिंग एरर्स, ये हमें जो गलतियां होती हैं उसको दिखाती हैं, लोकेट करती हैं यानी दिखाती हैं। Save in preparation of other record, ये अदर रिकॉर्ड को सेव करती हैं। Has a legal standing, legal standing के अनुसार थे। तो हम जो है सबसे पहले हम इसको देखते हैं फॉर्मेट ऑफ जर्नल। जर्नल की फॉर्मेट क्या होती है? आप यहाँ पे डेट, डेट में ईयर और डे एंड मंथ एंट्री करेंगे। जैसे हम लिखते हैं कि आज एक तारीख है, एक पाँच टू थाउजेंड ट्वेंटी, तो इस तरह से हम इसमें डेट और मंथ और ईयर तीनों को रिकॉर्ड करते हैं। पार्टिकुलर विवरण में AC account doctor to the AC, और ये इसमें बिल नंबर, बिल नंबर में ये रिकॉर्ड करते हैं क्योंकि क्या आया गया है, जिससे हमें पता चले कि ग्रॉस क्या, कौन कौन सा ग्रॉस जो है हुआ है। L F, L F number में हम रिकॉर्ड करते हैं। Legal follow, ledger follow number, ledger मतलब जो फिल होता है वही नंबर होता है। अमाउंट में डेबिट क्रेडिट आप देख रहे हैं, तो डेबिट का मतलब होता है कटना यानी कि कटौती, और क्रेडिट का मतलब होता है जोड़ना यानी जुड़ाव। जैसे हम किसी पैसे को अगर उस पर डिपॉजिट करेंगे तो उसको हम क्रेडिट बोलेंगे, और जब उससे नि-, मतलब <clears throat> क्रेडिट डेबिट डेबिट करेंगे, निकालेंगे तो वो जो है डेबिट बोलेंगे। तो इसमें आप देख रहे हैं आर एस यानी ये पैसे का और ये पी एस का कर्म है, ये सब हमने क्रॉस कर दिया है, टोटल अमाउंट जोड़कर यहाँ लिखा जाता है। तो इसी प्रकार से इसको हम journal ledger बोलते हैं। अब हम लेजर को देखते हैं। लेजर क्या होता है इसको देखते हैं। Ledger is a books, ledger एक ऐसी बुक्स है जिसमें ओरिजिनल एंटिटी, इसमें भी ओरिजिनल एंटिटी मतलब जो <clears throat> तत्व हैं या फिर एंट्रियां हैं, ओरिजिनल एंट्रीज को prepared for journal, journal which one page or more page, एक पेज और, और पेज में, मोर में मतलब और पेज में या ज़्यादा पेज में, और <clears throat> डिवोटेड, डिवोटेड करते हैं, डिवोटेड मतलब समर्पित करते हैं to the particular account and contain record of all personal real and nominal, nomin, nominee, nominal account में, ठीक, नॉमिनल अकाउंट में। The ledger can be maintain of the brown, brown register loose leaf, leaflets, leaflets, leaf मतलब ब्रांड मतलब जिला बंद रजिस्टर में और खुली पुस्तिका, लिफलेट को हम बोलेंगे, खुली पुस्तिका में हम रखते हैं। तो लेजर आपने देखा होगा सोसाइटियों में यूज होता है या फिर बहुत सारी जगह पे लेजर you-, use होता है, जैसे कि दुकान का लेखा जोखा में। तो लेजर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और लेजर जो है यूज होता है। तो इसके ऑब्जेक्ट क्या होते हैं लेजर के? समरी ऑफ जर्नल, ये जो है सारांश, समरी मीन्स सारांश को, सारे सारांश इसके एक पत्रिका में होते हैं। और ये जो है <clears throat> find, find out final position of the any account, find out करता है मतलब उपलब्ध कराता है पोजीशन अकाउंट का आखिरी पोजीशन क्या है ये उपलब्ध कराता है। और calculate total amount payable, calculate करके टोटल जो पे है, जो देह का लेखा है, और calculate total amount relay, रि-, रिसीवेबल, रिसीवेबल यानी लेन देन का जो लेखा है उसको ये प्रोवाइड कराता है। इंपॉर्टेंट ऑफ लेजर, लेजर के इंपॉर्टेंट क्या है? To provide under different hand head like assist, assist, assist means संपत्ति, Liability, income, expense and losses, ये सब profit and loss, लाभ एंड हान, easily prepared by the help in ledger account, ledger account से हम हेल्प करके देख सकते हैं। Balance sheet यानी वित्तीय स्थिति विवरण, prepared with the help of the ledger account, ये भी हेल्प करता है, ठीक। और <clears throat> अब लेजर का फॉर्मेट हम देखते हैं। तो लेजर का फॉर्मेट, इसमें डेट, डेट आप देख रहे हैं तो डेट जो है, date should be written sequence, एक क्रम में लिखा जाता है, like year month and day, जिस तरीके से हमने उसमें आपको बताया, एक क्रम में लिखा जाता है। और पार्टिकुलर, Column the name of account, name of account और affected in the written of prefix, prefix मतलब उसके लिखने से पहले use debit side by credit side, उसमें जो है डेबिट साइड और क्रेडिट साइड इससे पहले हम लिखते हैं। अब जीएफ को क्या बोलते हैं? जीएफ जो है जर्नल, ये it is a page number of journal of in ledger for prepared, ठीक। जीएफ में लेजर के जो है नंबर जो हम प्रिपेयर करते हैं। और अमाउंट की बात करते हैं तो अमाउंट ये इंटीरिया are made accord account accordingly, ये फलस्वरूप में जो है एंट्री की जाती है। तो ये जो है इसका फॉर्मेट हुआ। और फिर इसमें डबल अकाउंट होता, मतलब इसमें आप देखेंगे डेट डेट मतलब पार्टिकुलर जर्नल नंबर, फिर पार्टिकुलर और अमाउंट, यहाँ पर फिर अमाउंट दर्शाया जाता है, यहाँ पर इसमें डबल एंट्री की जाती है। यानी कि आप देख रहे हैं ये क्रेडिट की है, सी आर क्रेडिट की, और ये डी आर, ठीक, मतलब किसके नाम से है उसमें लिखा जाएगा पार्टिकुलर किसके नाम से है और ये का क्रेडिट हो रही है। तो ये जो है इस तरीके से जो है ये लेजर का फॉर्मेट होता है, ठीक। और इसमें क्या निकला है, क्या जो है कितने पैसे जमा हुए हैं, इस प्रकार से ये होता है। ये तो लेजर की बात हुई। आप ये लेजर देख रहे हैं तो ये पार्टिकुलर यानी खाता और ये पन्ना फेलो, आप देख रहे हैं पन्ना, फिर पार्टिकुलर खाता, फिर फेलो, फिर खाता, इसी तरह से ये जो है खाता पन्ना यानी पार्टिकुलर दो बार में दो, दो जगह पे लिखना है, ठीक। तो ये लेजर है, ठीक, ये लेजर है। और अब जो है बात करते हैं, कभी-कभी आता है क्वेश्चन ज़्यादा आता है लेजर और जर्नल में क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहले जर्नल को देखेंगे, जर्नल और लेजर, ठीक। तो जर्नल देखते हैं, बुक्स ऑफ ओरिजिनल एंट्री, इसमें ओरिजिनल एंट्री होती है। और लेजर में बुक्स ऑफ सेकेंडर, सेकेंडरी एंट्री, इसमें सेकेंडरी एंट्री भी होती है। और ये जो है books of chloro, chloro, chronological, chronological record इसमें होता है, इसका कर्म कलाकर्मिक रिकॉर्ड इसको बोलते हैं, ठीक। और transaction are recorded in the palace, palace का भी रिकॉर्ड होता है। और इसमें जो है एनालिटिकल यानी कि विश्लेषण रिकॉर्ड इन लेजर की बात करते हैं, इसमें विश्लेषण रिकॉर्ड होता है, relating particular are recommended order there the accuracy.
और जर्नल की बात करते हैं तो इसमें balancing is not done, journal में बैलेंसिंग नॉट डन होती है, जबकि लेजर में अकाउंट ऑल अकाउंट बैलेंस। ठीक, अब इसमें देखेंगे हम जर्नल में चार number journal entry in the transfer ledger, और इसमें देखेंगे हम कि <clears throat> for the ledger trial balance in the financial statement prepared, और इसमें unit, the unit of classification data, इसमें यूनिट का डाटा जो है क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रांजैक्शन, इसमें unit classification written in ledger, और इसमें द प्रोसेस दो प्रोसीडिंग, तो इसमें process recording entry journal of called journalism, इसको पत्रकार, पत्रकारिता बोलते हैं। ठीक, और इसमें जो the process recording entry of ledger called in posting बोलते हैं। ठीक, अब Trial Balance की बात करते हैं तो Trial Balance इसकी डिफिनेशन देखते हैं। तो Trial Balance is a statement, ये एक प्रकार की trial balance statement in debit and credit balance extracted of ledger, यानी खींचना। ठीक, with the view in the arithmetical accuracy of the books. इसमें जो है देखते हैं, देख, देखते हैं हम कि अंकगणितीय जो है एक्यूरेंसी, जो खारापन है अंग, अंकगणितीय का जो सच्चाई है उसको हम इसमें देखते हैं। ठीक, ये Trial Balance, इसमें क्रेडिट डेबिट क्या होता है, इसी जो खींच लेजर से निकलती है और या खींची जाती है उसी को हम Trial Balance बोलते हैं। इसके ऑब्जेक्ट क्या हैं, तो check principle of the double entry of book keeping या arithmetical accuracy of journal and ledger, provide information for the time and management, या help to preparation of the final account, check the entry of the transaction of the books. अब इसके मेथड क्या क्या हैं, मेथड Trial Balance के, तो टोटल मेथड, सबसे पहले टोटल मेथड की बात करते हैं। In the method of the name of the ledger account written for total of the account AC, account debit and credit total before balancing the ledger of entries. तो इसमें हम देखते हैं नेम ऑफ एसी, यानी अकाउंट का जो नेम है, और एल एफ नंबर, तो इसमें देखेंगे डे-, डेबिट टोटल अमाउंट, जितना भी अमाउंट डेबिट होता है यानी कि कट रहा है तो यहाँ हम दिखाएँगे। ठीक, डेबिट होता है जो क्रेडिट होता है यानी तो उसको यहाँ टोटल करके दिखाएँगे। तो ये जो है अब सेकंड में बैलेंस मेथड, बैलेंस मेथड क्या होता है, this method is balance brought down in the opposite side, opposite side in the account, the balance CD written on the debit side and by balance BD in return of credit on credit side. ठीक, तो आप देखेंगे इस प्रकार से है इसमें।
इसमें आप देखेंगे तो ये नेम ऑफ अकाउंट एसी का, फिर L F debit total amount और क्रेडिट टोटल अमाउंट, यानी दो साइड हैं, ठीक, ये साइड और इस साइड। अब थर्ड में हम देखेंगे total and balance method. Total and balance method क्या है, तो इसमें जो है दो प्रकार के होते हैं, दो खाने होते हैं। आप देखेंगे इसमें जो है नेम ऑफ अकाउंट, ये नेम ऑफ अकाउंट है, एल एफ है, और डेबिट टोटल अमाउंट, जो टोटल अमाउंट डेबिट जिसकी कटौती हो रही है, और क्रेडिट जो कि इस पर <coughs> क्रेडिट हो रही है वो, ठीक। अब debit amount balance, debit amount का क्या बैलेंस है उसको भी हम देखेंगे, यानी क्रेडिट डे-, डेबिट है ही है, अब क्या बैलेंस है और क्रेडिट अकाउंट का क्या बैलेंस है, ये दोनों जो इस पर इस तरह से लिखा जाता है, इसका लेखा जोखा होता है इसी तरह से। अब डिस्क्लोज एरर, ये तो खत-, disclose error, error which effect for reflect of trial balance called disclose error, ठीक। ओके thanks, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।